Hi friends, मैं हूँ Sanchari और आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही simple and unique ice cream recipe. और इसको बनाने के लिए आपको चाहिए सिर्फ थ्री इंग्रेडिएंट्स, ना ही चाहिए milk powder, condensed milk, hand beater, ice cream powder, ये सब चीज़ों की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बहुत ही इजीली घर में मौजूद सामानों से आप इसको बना सकते हो। यहाँ पर मैंने लिया है Plain biscuit और लिया है कुछ Chocolate biscuit. ये biscuit हम अक्सर चाय के साथ खाते हैं, यही biscuit से हम आइसक्रीम को बनाएंगे। पहले हम biscuit को तोड़ लेंगे अच्छे से और अलग-अलग से दोनों biscuit का हम पाउडर बना लेंगे। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं ये आइसक्रीम घर पर बना रही हूँ, तो आप लोग भी देखते रहिए और उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी अच्छा लगेगा। तो biscuit का पाउडर बनके रेडी है। गैस में हम रखे हैं 750 ml के करीब Milk. Milk को हम अच्छे से उबाल लेंगे और तब तक हम इसको उबालेंगे जब तक ना ये quantity में रिड्यूस होके ऑलमोस्ट हाफ हो जाए। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा Sugar. अगर biscuit जो आप यूज़ कर रहे हो उसमें अच्छा मिठास है तो आप, अ, Sugar को स्किप भी कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो Milk अच्छे से बॉयल हो चुका है और ये रिड्यूस भी हो चुका है। अभी हम इसको ठंडा कर लेंगे। साथ में हम लिए हैं chopped cherry and chopped almond. थोड़ा सा मैदा से हम इसको कोट कर देंगे ताकि इसको जब हम आइसक्रीम में डालेंगे ये पानी नहीं रिलीज करेगा। तो अच्छे से हम पहले इसको कोट कर लेंगे। आप चाहो तो कोई भी Dry fruits यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। अभी जो biscuit का पाउडर हम बना के रखे थे तो अलग बर्तन में हम उसको रख लिए हैं और थोड़ा-थोड़ा करके वो बॉइल्ड दूध डाल के हम एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। दूध आप ग्रेजुअली डालते जाइए, एक साथ में नहीं डालें क्योंकि एक साथ में डालने से ये जो बैटर की कंसिस्टेंसी है ये पता नहीं चलता है। तो थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाइए और इसको स्टीर करते जाइए। बैटर रेडी होने के बाद क्या करना है, इसको फिर से मिक्सिंग जार में डाल के 5 से 7 मिनट के लिए एक बार फिर से घुमा लेना है। उससे क्या होगा, ये जो बैटर है इसमें अगर थोड़ा सा भी रफनेस हो वो बिल्कुल चला जाएगा और बैटर जो है उसका जो टेक्सचर वो बिल्कुल silky स्मूथ हो जाएगा और खाने के टाइम ये बहुत ही स्मूथ लगेगा। तो इधर आप देख सकते हो बैटर बिल्कुल रेडी है, एकदम silky स्मूथ टेक्सचर बन के रेडी है। तो दोनों बैटर को अलग-अलग से आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अभी हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप में। यहाँ पर मैंने लिया है कंटेनर, ये अप्रॉक्सीमेटली 350 ml का है, आप कोई भी कंटेनर ले सकते हो। अभी इसमें हम पहले डाल रहे हैं वाइट वाला जो बैटर हम बना के रखे थे वो बैटर, और वाइट बैटर डालने के बाद ऊपर से हम थोड़ा सा चेरी डाल देंगे। वाइट के साथ, अ, जो रेड का ये कॉन्ट्रास्ट है ये बहुत ही अच्छा लगता है दिखने में। ऊपर में मैं डाल रही हूँ चॉकलेट बैटर, चॉकलेट कलर का जो बैटर हम बना के रखे थे, और इसके ऊपर मैं डालूंगी थोड़ा सा आमंड, क्योंकि चॉकलेट के साथ आमंड का जो वाइट कलर है वो कॉन्ट्रास्ट में बहुत अच्छा लगता है। कोई भी Dry fruit सबको पसंद है, आप इसमें डाल सकते हो।
फिर से वो वाइट कलर का जो बैटर है वो हम डाल देंगे। थोड़ा थोड़ा करके डालना है और ऊपर से हमें Dry fruit से इसको गार्निश कर देना है। ये बहुत ही सिंपल एक आइसक्रीम रेसिपी है। घर में आप इसको फटाफट बना सकते हो। अगर आपके पास दो कलर की biscuit अवेलेबल नहीं हो, आप एक कलर की biscuit से ही इसको बना सकते हो। ये two in one ice cream खाने में बहुत मज़ेदार बनता है, बहुत ही स्मूथ और ये खाने के टाइम आपको बहुत ही मज़ा आएगा। लगेगा कि आप बाज़ार से इसको लाए हो तो घर में इसको आप एक बार डेफिनेटली ट्राई कीजिए। अभी ऊपर से हम एक प्लास्टिक से इसको रैप कर देंगे। ऐसे करने से जब हम इसको फ्रीज़र में रखेंगे, ऊपर में बिल्कुल भी आइस क्रिस्टल्स नहीं होगा और ये खाने में, खाने के टाइम में बहुत मज़ा आएगा। तो इसको हम केयरफुली रैप कर देंगे और इसको कवर कर देंगे और कवर करने के बाद सात से आठ घंटे के लिए हम इसको फ्रीज़र में रखेंगे। तो चलिए सात से आठ घंटा बाद एक बार हम देख लेते हैं इसका टेक्सचर क्या है, एक अच्छे से सेट हुआ है कि नहीं। तो आठ घंटा बाद मैं इसको निकाली हूँ। बहुत ही सिंपल है और इसको बनाने में कोई भी झंझट नहीं है। घर में अवेलेबल सामानों से आप इसको बना सकते हो। तो एक बार डेफिनेटली इसको ट्राई कीजिएगा और कमेंट्स में आके डेफिनेटली बताइएगा आपको कैसा लगा। मैं काट के भी दिखा रही हूँ, देखिए। देखते ही आपको अंदाज़ा हो रहा है कि ये कितना परफेक्टली बन के रेडी हुआ है और बच्चों को ये बहुत ही मज़ा आएगा खाने में। तो इसको घर में एक बार डेफिनेटली ट्राई कीजिए और जब इसको आप सर्व करेंगे तो डेफिनेटली ऊपर से आप थोड़ा सा हनी से इसको गार्निश कीजिए, क्योंकि हनी का फ्लेवर ये two in one ice cream के साथ बहुत अच्छा लगता है। So if you like the recipe please subscribe my channel, like, share and comment. Thank you very much for watching.